नमस्कार दोस्तों, the shikhar classes channel के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत है। जैसा कि मैं अक्सर आप सभी को कहा करता हूँ कि सपनों को अपनी सांसों में रखें, मंजिल को अपनी बाहों में रखें, हर एक जीत आपकी भी होगी मेरे दोस्त, बस अपने लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखें। तो आइए इन्हीं शब्दों के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम लोग देखेंगे जो भी हमने संविधान से रिलेटेड जो टॉपिक पढ़ाया था उसका ही आज प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस है। जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बने हैं उससे रिलेटेड आज का प्रैक्टिस रहेगा। तो इस प्रैक्टिस को देखने से पहले मैं आपको यही कहूँगा कि इससे जो पहले वाले जो वीडियो है उसको आप ज़रूर देखिएगा। उसके बाद यहाँ पे इसका प्रैक्टिस है। तो पहला इस प्रैक्टिस के पहला प्रश्न है कि भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। तो आप सभी इसका उत्तर देने का जरूर प्रयास कीजिएगा। ऑप्शन आपको दिया गया है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत, क्रिप्स मिशन योजना 1942 के अंतर्गत, कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत और भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के अंतर्गत। तो इसका सही जवाब क्या होगा? <clears throat> देखिए, इसका जो सही जवाब है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कैबिनेट मिशन योजना 1946। ठीक है, यानी कि <clears throat> कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत मैं आप लोगों को इसके जो अपना वीडियो बनाया था उसमें आपको बताया था ये चीज़ें कि जुलाई 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन योजना आई और उसी के तहत जो है संविधान सभा का गठन किया गया था। और इस वीडियो को डिटेल देखेंगे तो उसमें मैंने डिटेल कौन-कौन से व्यक्ति थे, जैसे लॉर्ड पैथिक लॉरेंस हुए और ए वी अलेक्जेंडर और क्रिप्स। तो ये लोग जब वीडियो आप देखेंगे तो वहाँ पर डिटेल आपको पढ़ाई गई है चीज़ें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि 1946 में निर्मित सरकार, सॉरी, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद की उपसभापति थे। तो उपसभापति कौन था? ऑप्शन आपको दिया गया है Pandit Jawaharlal Nehru, doctor S Radhakrishnan, C Rajagopalachari और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो <clears throat> उपसभापति आपको पूछा गया है कि आपको बताना है, या आपको प्रीवियस ईयर के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने छाट छाट के यहाँ पर आपके लिए इंक्लूड किया हुआ है, तो इसका प्रैक्टिस आप जरूर कीजिएगा। देखिए ऑप्शन आपको दिए गए हैं। देखिए इसका जो सही जवाब है यह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो अंतिम सरकार थी उसके उपसभापति थे। इसका डिटेल थोड़ा सा मैं आप लोग को बता दूं तो चूँकि 24 अगस्त 1946 ईस्वी को जो है अंतिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा की गई थी और यह जो <clears throat> सरकार है यह 2 सितंबर 1946 को अपना कार्यभार इन्होंने संभाला। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ 2 सितंबर 1946, ठीक है, 2 सितंबर 1946 ईस्वी को जो अंतिम सरकार का ने अपना कार्यभार संभाला था, तो उस समय जो उस समय के जो वर्तमान वायसराय थे वही इस कार्य का इस कार्यपालिका परिषद के पदेन अध्यक्ष थे। उसके अलावा जैसे जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, यह उपाध्यक्ष और उपसभापति बनाए गए थे। ठीक है, तो ये आपको दूसरा प्रश्न का जवाब हो गया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? ठीक है, निम्न में से कौन अगस्त 1946 में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? ऑप्शन में आपको दिया गया C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad, doctor S Radhakrishnan और जगजीवन राम। तो आप देखेंगे कि जो <clears throat> अगस्त 1946 में अंतिम सरकार का गठन हुआ था तो उसमें कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर 2 सितंबर 1946 ईस्वी को अंतिम सरकार का गठन हुआ और इस गठन में जो ये पहले ऑप्शन में है दिए गए हैं सी राजगोपालाचारी जी, इनको उसमें शिक्षा मंत्री बनाया गया था। उसके अलावा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, इनको खाद्य एवं कृषि मंत्री, और जो लास्ट ऑप्शन है जगजीवन राम जी, इनको श्रम मंत्री बनाया गया था। तो इसका मतलब तीनों लोग का तो पता चल गया, बचे कौन से, यानी कि जो डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी हैं इनको कोई कार्यभार नहीं दिया गया था। इसका मतलब यही आपसे हमसे प्रश्न पूछा गया है कि राष्ट्रीय सरकार के सदस्य नहीं थे तो कौन नहीं थे, तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी, यानी हमारे जो इस प्रश्न का जो सही जवाब है ये होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था। ठीक है, अगला चौथा प्रश्न है, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन आपको दिया गया है कि साइमन कमीशन के द्वारा, भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा, क्रिप्स मिशन द्वारा और कैबिनेट ब्रिटिश कैबिनेट डेलीगेशन द्वारा। यह जो प्रश्न है यह उत्तर प्रदेश पीसीएस मेंस 2008 का प्रश्न है, तो <clears throat> इसका आप सही जवाब दीजिएगा। तो देखिए इसका जो सही जवाब है यह है ऑप्शन नंबर सी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, यानी क्रिप्स मिशन योजना द्वारा, क्योंकि एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था और उसी के तहत क्रिप्स मिशन योजना 1942 में लाई गई थी और इसी के तहत संविधान सभा <clears throat> इसका संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था।
इसके बाद अगला प्रश्न है पाँच नंबर कि भारत के संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो ऑप्शन दिया गया स्वराज पार्टी ने 1934 में, कांग्रेस पार्टी ने 1936 में, मुस्लिम लीग ने 1942 में और सर्वदलीय सम्मेलन ने 1946 में। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग देने का प्रयास कीजिएगा। देखिए संविधान सभा हेतु विचार मैंने आपको डिटेल पढ़ाया था ये चीज़ें कि सर्वप्रथम स्वराज पार्टी ने 1934 में, कब? मई 1934 में। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि स्वराज पार्टी ने मई 1934 में संविधान के लिए मांग उन्होंने की थी और कहाँ पर की थी? रांची में। ये भी मैंने आपको बताया था, रांची में। रांची में स्वराज पार्टी ने 1934 में, मई 1934 में मांग किया था। इसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता के पूर्व के दिनों में प्रारंभ में किसने संविधान निर्माती सभा का विचार प्रस्तुत किया था? तो ऑप्शन आपको दिया गया एम एन राय जी, भीमराव अंबेडकर जी, इसके अलावा एनी बेसेंट और लास्ट वन ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा। तो यह भी आपको जो प्रश्न है यह उत्तर प्रदेश जीआईसी 2017 में पूछा गया प्रश्न है। जितने भी आपको मैंने बताया था कि प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन हैं, या इसको जो है आप अन्यथा मत लीजिएगा, तो इसको प्रैक्टिस अच्छे से कीजिएगा। तो आप देखेंगे कि स्वतंत्रता के दिनों में प्रारंभ में किसने संविधान निर्माती सभा का विचार प्रस्तुत किया था, तो किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? एम एन राय जी के द्वारा। ये भी जस्ट मैंने ये वीडियो जो पढ़ाया था उसी वीडियो में मैंने बताया भी था कि पहले उन्नीस सौ मई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में स्वराज पार्टी के द्वारा इसकी संविधान सभा की मांग की गई थी सर्वप्रथम रांची में। उसके बाद 1934 में ही एम एन राय जी के द्वारा उन्होंने अपना विचार संविधान सभा के लिए दिया था। उसके बाद 1934 में ही कांग्रेस पार्टी के द्वारा विचार उन्होंने एक संवैधानिक तरीके से संविधान सभा की मांग की थी वैधानिक तरीके से। ठीक है, तो विचार की यहाँ पर पूछा गया कि इसने विचार दिया था, तो एम एन राय जी ने दिया था, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा।